अब जो आप यूटूब चैन्ट इस चैसिंग आज के वीडियो हमारा लेसन नमबर 18 का पार्ट फस्ट वीडियो जहां पर हम सीखेंगे कैसे हमारी मूफ कर पाती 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 है उसके बारे हम हम डीटेल में बात करेंगे अपने इस वीडियो में तो में इस वीडियो को पूरा लास तक देखे त जो कि एक connective tissue है, इसकी मदद से हमारे bone के साथ connected रहती है, attached रहती है, हमारी muscle की ability होती है force generate करने की और जब भी आप कोई movement या कोई action perform करने की सोचते हैं, तो यह जो force generate करती है muscle, उसकी मदद से या muscle contract करती है, और जब भी muscle contract करेगी तो क्या होगा, जो bone आपकी muscle से attached है tendon की मदद से वह क्या हुआ, एक lever की तरह act करेगी, जिससे कारण movement perform होगा, जो आप action सोचते हैं, वह perform होता है, इस mechanism को हम एक example की मदद से समझते हैं, for example, आपने शीशो देखा होगा, बचपन में आप इसमें जरूर बैठे होंगे, को कभी ने, कभी तो बैठे ही होंगे, यह ऐसा हो इनी सकता, आप मिना बैठे हो, है ना, यह सब के बचपन का एक part है, तो इसकी मदद से हम, मैं आपको समझाने कोशिश करता हूँ, कैसे यह हमारी muscle काम करती है, ठीक, इसी तरह का arrangement हमारे body के अंदर भी होता है, जिस कारण हम movement perform कर पाते हैं, for example, यह जो image आप देख पा रहे हैं, जिसको हम force भी बोल सकते हैं, वहीं इस image के जो दूसरे side है, वह है load, है ना, load या resistance बोल सकते हैं, या weight बोल सकते हैं, और इन डोनो जो effort और load को जो connect कर रही है, या orange color की beam, इसको lever बोलते हैं, और यह जो lever जिस fulcrum पे रखा हुआ है, जिस axis, एक particular axis पे या move करता है, उसको fulc हम बोलते हैं, हमारे body के movement को समझने के लिए हम भी इसी तरह के mechanism का use करते हैं, यहाँ पे हम क्या करते हैं, जो यह effort होता है, इसको हम muscle का form दे देते हैं, जो muscle हमारी generate करती है, वो क्या थी force, एक तरह का effort है, तो जो effort की जगह आपको क्या रखना है, muscle, muscle हमारी force generate करती है, वहीं जो load हो गया, load की जगह जो भी आप external weight उठा रहें, for example, अगर मैं यह remote उठा रहा हूं, तो यह में लिए external weight है, तो यह एक resistance की तरह काम करेगा, यह एक load की तरह काम करेगा, जो आपने यह orange color की beam देखी, orange color की पटी जेखी, जो effort और load को connect कर रही है, यह हमारी body में किस तरह से ह पर्टिकुलर डारेक्शन में, उसका movement perform होता है, इस joint की मदद से, एक बार हम फिर से समझ लेते हैं, जल्दी से कि क्या-क्या हम चीज़े consider करेंगे, तो जो effort हो गया, वह क्या हो गई, muscle, जो load हो गया, वह हो गया, external weight, और जो यह joints हो गया, यह fulcrum हो गया, और जो हमारी bones हो गई, वह हो गई, lever, so यह चारों चीज़े मिला के हमारा एक system बनात यह कि जो हमारा effort, load और fulcrum होता है, इसको variation करके ही यह first class, second class, third class lever design किये जाते हैं, हम आज example लेते हैं, किसी third class lever का, okay, third class lever में जो आपका effort होता है, वह बीच में होता है, load और fulcrum के, हमारी body में जातर movement इस third class lever के basis पर ही होते हैं, चलिए मैं एक example की मदद से आपको समझाने क कोशिश करता हूँ, for example, हम कोई exercise लेते हैं, जैसे कि कौन सी लेते हैं, सबका favorite लेते हैं, bicep curl, okay, यह हो गया, bicep curl, तो इस bicep curling में जो सबसे main action होता है, वो क्या होता है, elbow flexion, मतलग, यह action क्या कहलाता है, elbow flexion, okay, तो इस action में, इस movement में, क्या क्या चीज़े, कैसे काम करें, वो हम समझने की कोशिश करेंगे, so पहली चीज़ क्या होती है, जो forearm की bones है, radius और अलना, यह हमारे लिए एक lever की तरह act करेंगी, ठीक है, और वहीं जो हमारी bicep की muscle है, वो हमारी effort की तरह काम करें, क्योंकि हमारी bicep की muscle ही force generate कर रहे है, इस forearm को उठाने के लिए, sorry, इस load को उ पर जो elbow joint है हमारा वो एक falcrum की तरह act करेंगा हमारे लिए, इस movement को perform करने में, हमारे इस bicep कल को perform करने के लिए, जो elbow flexion हो रहा है, इसको perform करने के लिए, हमारी यहां पर bicep की muscle काम करती है, हमारे bicep में जो 3 main muscle है, brachialis, bicep brachai and brachioradialis, यह 3 muscle हमारे elbow flexion perform करती है, so जब भ क्योंकि हमारी जो bicep की 3 muscle है, वह इस elbow joint को cross करके हमारे इस forearm में attach होती है, for example, जो हमारी bicep brachai है, वह इस elbow joint को cross करके यहां पर attach होती है, जिसको हम medial proximal part of anterior radius बोलते हैं, वहीं जो brachialis muscle है, हमारे bicep की, वह इस elbow joint को cross करके यहां पर attach होती है, जिसको हम lateral part of proximal अलना बोलते है वहीं जो हमारी brachioradialis muscle है bicep की वह यह elbow joint cross करके यहां पे attach होती है जिसको हम distal lateral part of radius बोलते हैं आपने देखा कि हमारी जो bicep की सारी muscles है वह हमारा elbow joint cross करके हमारे forearm की जो bone है अलना और radius में attach होती है इसलिए जब भी आप इस elbow flexion को perform करते हैं तो क्या को होता है bicep की muscle इस forearm की जो bone है radius और उसको lift करती है तो यह lever की तरह काम करती है हमारी forearm की bone ओके और यह हमारे fulcrum जो elbow joint है इसकी मदद से rotate करती है यह action हम perform कर पाते हैं सो हमारी body में इसी तरह से सारे movement होते हैं और हर movement को perform करने के लिए हमारी muscle effort लगाती है force generate करती है और muscle के ही कारण हमारी bone lift हो पाती है हमारे सारे actions perform हो पाते हैं हम जो भी action perform करते हैं जो भी movement daily life में perform करते हैं वह muscle के कारण ही हो पाता है सो बॉटम लाइन यह है कि जो भी मुवमेंट आप पर्फॉर्म करते हैं चाहे वाकिंग, रनिंग, स्विमिंग, पुशिंग, पुलिंग, उस पर आपकी जो इसक्रेक्टर मसल है वो अकॉंट्रेक्ट होती है, मसल एफर्ट जनरेट करती है, और या लीवर की तरह जो बोन हम वोड़ी के अंदर, जिसके कारण हम मुवमेंट परफॉर्म कर पाते हैं, आज की वीडियो में तही हम फिर मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में, वीडियो छोड़के जाने से पहले वीडियो पर लाइक कमेंट जरू करें, और इस वीडियो को जितना हो सागे उतना शेर क और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो make sure मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए and hit the bell icon. Thanks for watching, stay healthy, stay fit, bye. चैन.